दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो मेरे ही चैनल का ये वीडियो है, आज से दो साल पुराना, यानी कि डेढ़ दो साल पुराना वीडियो है। और देख सकते हो मेरे वीडियोस पर व्यूज पहले क्या आता था, लाइव देखो यहाँ पर 200, 300, 100, 150, इससे ज़्यादा व्यूज नहीं आता था। तो मैंने भी अपने चैनल पर बहुत सारा गलतियाँ किया हूँ। और मैंने चैनल स्टार्ट कब किया हूँ पता है? देखो यहाँ पर 2018 में मैंने चैनल स्टार्ट किया हूँ, लेकिन 2018 से लेकर मैं अपने चैनल पर लगभग दो साल तीन साल तक जो मेहनत किया वो बेकार का मेहनत किया। दोस्तों मैं भी जब तीन साल टाइम हो चुका था, मेरे वीडियोस पर व्यूज उतने ही आ रहा था, 200, 100, 300, इससे ज़्यादा व्यूज नहीं आ रहा था। तो तीन साल काम करने के बाद मैं भी आखिर सोच रहा था कि आखिर मेरे भी चैनल पर क्या हुआ, आखिर व्यूज क्यों नहीं आ रहा है, आखिर क्यों मेरे वीडियोस पर व्यूज नहीं आ रहा है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अगर आपके भी चैनल पर अगर मान लीजिए कई दिन हो गया, आप मतलब दो साल हो गया, एक साल हो गया, छः महीना हो चुका है, लेकिन अगर आपके वीडियोस पर व्यूज नहीं आता है तो मैं पूरे गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि आपका चैनल फ्रीज हो चुका है, आपका जो यूट्यूब चैनल है वो फ्रीज हो चुका है। अब दोस्तों यूट्यूब चैनल फ्रीज क्यों हो जाता है? और दोस्तों आपको यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो मेरे वाई टी स्टूडियो ऐप, ठीक है, और यहाँ पर देखिए मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। देखो मेरे चैनल पर अभी आपको लाइव पहले दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए ये मेरे चैनल का लाइफ टाइम यहाँ पर देख सकते हैं व्यूज निकाला हूँ। अब देखिए मेरे चैनल पर जो स्टार्ट किया था मैंने, तो यहाँ पर देखो चैनल स्टार्ट किया था 2018 को, देखो यहाँ पर 2018 11 सितंबर आने के दिख रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखो 2018 से लेकर यहाँ पर देखो 2000 कितना है, यहाँ पर लाइव देखो 2021 यानी कि 2022 तक, 2022 तक मैंने फोकट का काम किया, इतना तक, यहां से लेकर यहां तक मैंने फोकट का काम किया, देख सकते हो। मैं भी अपने चैनल पर मेहनत किया हूं, दो साल तीन साल मैं भी स्ट्रगल किया हूं, और उसके बाद अभी मेरे चैनल का ग्रोथ है। दोस्तों आप मेरे चैनल को कितने दिनों से जानते होंगे? एक साल छह महीना, दो साल, डेढ़ साल, इससे ज्यादा दिन से नहीं जानते हैं। लेकिन मैंने अपने चैनल को आज नहीं क्रिएट किया हूं, एक साल क्रिएट किया नहीं हुआ है, 2018 को मैंने चैनल क्रिएट किया था, और उसके बाद अभी मेरे चैनल का ग्रोथ है और मेरे वीडियोस पर व्यूज भी आता है और अच्छा खासा अर्निंग भी होता है। तो दोस्तों मेरे भी चैनल कहीं ना कहीं फ्रीज हो चुका था। जब मैं भी लगभग दो साल तीन साल काम किया था अपने चैनल पर, मेरे वीडियोस पर व्यूज नहीं आ रहा था, ना मेरे सब्सक्राइबर बढ़ रहा था, और मैं कितना अच्छा वीडियो बना रहा था फिर भी यूट्यूब रिकमेंड ही नहीं कर रहा था, यानी कि मेरे वीडियोस को ब्राउज फीचर में नहीं भेज रहा था, यूट्यूब सर्च में नहीं जा रहा था। तो मैं भी कहीं ना कहीं सोचा उस टाइम कि मेरा भी चैनल फ्रीज हो चुका है। तो अगर आपके भी चैनल पर अगर वीडियोस पर व्यूज नहीं आता है, अगर काफ़ी टाइम हो गया, एक साल हो गया, दो साल हो गया, तीन साल हो गया, लेकिन अगर आप यूट्यूब पर काम करते करते पूरा थक चुके हो, तो हो सकता है कि आपका भी चैनल फ्रीज हो चुका है। तो आज मैं इस वीडियो आपको बताने वाला हूं कि आप अपने यूट्यूब चैनल को अनफ्रीज कैसे कर सकते हो। अगर आपका यूट्यूब चैनल फ्रीज हो चुका है तो उसे दोबारा अनफ्रीज कैसे कर सकते हो। दोस्तों आज मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स देने वाला हूं जिसके मदद से मैंने अपने YouTube channel को Unfreeze किया और वो मेरे चैनल पर काम किया, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूं। और दोस्तों हो सकता है कि चैनल फ्रीज होता ही नहीं है, मान लेता हूं मैं, मेरा भी चैनल फ्रीज नहीं हुआ था, लेकिन मैंने जब उन टिप्स एंड ट्रिक्स का यूज किया तो मेरे चैनल पर रिजल्ट मिला, मेरे वीडियो वायरल होना स्टार्ट हो गया, व्यूज आना स्टार्ट हो गया। तो मेरे चैनल पर काम कर सकता है तो वो ट्रिक आपके भी चैनल पर काम कर सकता है, हंड्रेड परसेंट काम करेगा।
दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि मैं अपने चैनल में क्या-क्या काम किया था, कौन से टिप्स एंड ट्रिक्स का यूज किया था, जिसके बाद मेरे वीडियोस पर तीन साल बाद दोबारा व्यूज आना स्टार्ट हो गया। और अभी लाइव देख सकते हो मेरे चैनल पर छह लाख से प्लस सब्सक्राइबर हो चुका है और अभी अच्छा खासा सारे वीडियोस पर व्यूज आता है। तो मैंने क्या ऐसा काम किया? पहले होता क्या था कि यूट्यूब रिकमेंड ही नहीं कर रहा था वीडियो को, लेकिन जब मैंने वो काम किया अब यूट्यूब रिकमेंड भी करता है और वीडियोस पर अच्छा खासा व्यूज भी आता है। और दोस्तों पिछले दो चार दिनों से मैं अपने चैनल पर रेगुलर वीडियो नहीं डाल पा रहा हूँ, जिसके कारण मेरा अभी व्यूज थोड़ा सा कम हो चुका है। अभी अभी आपको लाइव दिखाता हूँ, यहाँ पर देखो अभी मेरा ग्राफ में थोड़ा सा डाउन आ चुका है। क्यों डाउन हो चुका है? क्योंकि मैं रेगुलर कंटेंट दे नहीं पा रहा हूँ, अपलोड नहीं कर पा रहा हूँ, इसलिए। तो दोस्तों अगर आप भी अगर अपने YouTube channel को Unfreeze करना चाहते हो, अगर आपके वीडियोस पर व्यूज नहीं आता है, तो आज मैं आपको चलिए बताने वाला हूं कि आप अपने YouTube channel को दोबारा Unfreeze कैसे कर सकते हो, जिसके बाद आपका वीडियो YouTube recommend भी करेगा और आपके वीडियोस पर व्यूज भी आएगा। अगर दोस्तों अगर आप जानना चाहते हो, चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। लेकिन इससे पहले कल का यहाँ पे विनर देखो, इस भाई के चैनल का लिंक मैं अपने वीडियो डिस्क्रिप्शन में कर दिया हूँ एंड अपने कम्युनिटी पोस्ट में, तो जाके पहले भाई के चैनल को सब्सक्राइब करो एंड इसके चैनल को सपोर्ट करो। और दोस्तों नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आते हैं अपने चैनल को प्रमोशन करवाना चाहते हैं तो आपको करना क्या है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है और नीचे कमेंट बॉक्स में आपको प्यारा सा कमेंट कर देना है। उसके बाद अगर नेक्स्ट टाइम अगर आप विनर आते हैं तो आपका चैनल का लिंक मैं एक साथ दोनों जगह प्रमोशन कर दूंगा। तो दोस्तों चलिए करते हैं वीडियो स्टार्ट। अब दोस्तों मैं चलिए आपको दिखाता हूं कि मैं अपने चैनल में कौन कौन सा काम किया था, कौन से टिप्स एंड ट्रिक्स का यूज किया था, जिसके बाद मेरा चैनल Unfreeze हुआ। अब मैं आपको भी दिखाऊंगा जिसे करने के बाद आप भी अपने चैनल को Unfreeze कर सकते हो। अब दोस्तों देखिए चैनल फ्रीज होता कैसे है पहले ये जानते हैं हम, आखिर क्या ऐसे चैनल पर गलती कर देते हैं जिसके बाद चैनल फ्रीज हो जाता है, क्योंकि मैंने भी अपने चैनल पर वो गलतियां किया था। तो पहला गलती देखो, पहला गलती आप अपने चैनल में जो वीडियो अपलोड करते हो तो उस वीडियो को कभी डिलीट मत करना, डिलीट करना ही मत। दोस्तों आपको मैं वो भी बताऊंगा कि अपने चैनल को Unfreeze कैसे करना है, कौन सा टिप्स एंड ट्रिक्स का यूज करना है, लेकिन पहले ये तो समझ लो कि आखिर चैनल फ्रीज क्यों हो जाता है, क्या अपने चैनल पर ये कौन सी गलती कर देते हैं जिसके बाद चैनल फ्रीज हो जाता है। तो नए नए यूट्यूबर खास करके ये गलती करता है, अपने चैनल में वीडियो अपलोड किया हुआ वीडियो को डिलीट कर देता है। अब दस दिन बारह दिन होने के बाद वो वीडियो को रिमूव कर देता है, व्यूज कम आता है या फिर कुछ भी खराब होता है उस वीडियो में तो उस वीडियो को डिलीट कर देता है। तो कभी भी आपको अपने वीडियोस को डिलीट नहीं करना है। ऐसे में होता क्या है कि यूट्यूब समझने लगता है कि आखिर इसने कौन सा ऐसा वीडियो अपलोड कर दिया इसके बाद डिलीट कर दिया, खुद से, मतलब इसको सर्टिफाइड नहीं है तो यूट्यूब क्या आपके वीडियो को रिकमेंड करेगा। तो इसलिए कभी भी अपने वीडियो को डिलीट मत करना। यूट्यूब से डिलीट करते हो तो आपका इंप्रेशन डाउन कर देता है यूट्यूब। कभी भी अपने वीडियोस को डिलीट मत करना। अब दूसरा गलती ये मत करना, कोई भी वीडियो को री अपलोड मत करना। जो वीडियो ऑलरेडी अपलोड कर चुका अपने चैनल पर तो दोबारा उसी कंटेंट को अपलोड मत करना, यानी कि उसी वीडियो को सेम फाइल को अपलोड मत करना। अगर दूसरा आपको उसी टॉपिक पर बनाना हो बना सकते हो, फिर से अपलोड कर सकते हो, लेकिन उसी वीडियो को दोबारा री अपलोड मत करना, कभी भी ऐसा मत करना, नहीं तो आपका चैनल का इंप्रेशन डाउन करता है यूट्यूब और चैनल फ्रीज हो जाता है। अब तीसरा गलती देखिए, कभी भी अपने चैनल पर मिक्स कंटेंट अपलोड मत करना भाई, और ना कभी भी आपका वीडियोस पर व्यूज नहीं आएगा। अब कारण यही है, मान लीजिए मिक्स कंटेंट अपलोड करते हैं, मिक्स आपको सब्सक्राइबर भी मिलेगा, मिक्स बंदे के पास भी तो आपका नोटिफिकेशन जाएगा, तो ऐसे में आपके वीडियोस पर व्यूज नहीं आएगा, क्योंकि सब कोई देखना पसंद करेगा ही नहीं, सारे तरह के लोगों के पास जा रहा है। तो इसलिए मिक्स कंटेंट अपलोड मत करना, अपने चैनल पर एक नीच पर काम करो, चैनल का जो रीच है ज़्यादा यूट्यूब बढ़ाता है, इंप्रेशन ज़्यादा लोगों के पास भेजता है। तो ये जो तीन कारण है जिसके कारण चैनल फ्रीज हो जाते हैं। अब मैं जब को चलिए दिखाता हूं कि मैं अपने चैनल में कौन से ऐसा टिप्स एंड ट्रिक्स का यूज किया जिसके बाद मेरा चैनल Unfreeze हुआ है। तो देखिए भाई, लाइव में आपको करके दिखाता हूं कि मैंने अपने चैनल में किया क्या, लाइव आपको दिखाता हूं। इस सेटिंग को जाकर आप भी अपने चैनल पर ट्राई कर सकते हो और आपका भी चैनल Unfreeze हो जाएगा। और हो सकता है कि चैनल फ्रीज होता ही नहीं है, मैं मान लेता हूं कि चैनल फ्रीज नहीं होता है, लेकिन फिर भी ये सेटिंग करने के बाद आपका इंप्रेशन बढ़ेगा 100% और आपका वीडियो रिकमेंड करना स्टार्ट कर देगा, क्योंकि नए क्रिएटर का वीडियो रिकमेंड नहीं करता यूट्यूब, तो जबरदस्ती उसको रिकमेंड करवाएंगे भाई। आज मैं आज जो आपको टिप्स बताने वाला हूं, इसे करने के बाद आपका वीडियो 100% यूट्यूब रिकमेंड करेगा। अब यहां पर देखिए आपको करना क्या है। तो पहले देखिए भाई, आपको अपने मोबाइल के यहाँ पे जो क्रोम ब्राउजर होता है इसे ओपन कर लेना है, क्रोम ब्राउजर, ठीक है। आपको मैं देखिए टोटल यहाँ पर दो सेटिंग बताने वाला हूँ, टोटल दो सेटिंग जो कि मैंने अपने चैनल पर किया हूं और मेरे चैनल में रिजल्ट मिला है, लाइव आपके सामने है। अभी सारे वीडियोस पर अच्छा खासा व्यूज आता है, लेकिन आज से दो साल डेढ़ साल पुराना वीडियोस पर देखेंगे तो व्यूज नहीं आता था। तो मेरे चैनल पर जब व्यूज आ सकता था, आपके चैनल पर क्यों नहीं आएगा? तो मैंने वो सेटिंग किया है, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो आपको करना क्या है वो चीज देखो। तो पहले आपको अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर निकाल लेना है। अब जैसे आपका क्रोम ब्राउजर ओपन होता है तो यहाँ पर देखिए आपको सर्च करना है, यहाँ पर लिखना है youtube.com और सर्च कर देना है, या फिर इस लोगो पर आपको करना है क्लिक, यूट्यूब के लोगो पर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लोगो पर क्लिक कर देता हूँ तो मेरे क्रोम ब्राउजर में यूट्यूब ओपन हो जाएगा। अब देखिए आपको सेकंड काम क्या करना है, ऊपर जो ये थ्री बिंदु मिलता है इस पर करना है क्लिक और यहाँ पर आपको जाना है डेस्कटॉप साइट पर। अगर आपको चैनल को Unfreeze करना है तो ये सेटिंग करके देखो, और बड़े-बड़े क्रिएटर किया है, ठीक है। अब देखिए यहां पर आपको करना क्या है, यहां पर आपको डेस्कटॉप साइट पर कर देना है क्लिक, ठीक है। और डेस्कटॉप साइट पर इसे क्लिक करते हैं तो उसके बाद देखिए भाई आपके मोबाइल में ही विंडोज के जैसा ओपन हो जाएगा। अब देखिए आपको छोटा सा एक यहाँ पर लोगो दिखेगा, तो बस इस लोगो पर करना है क्लिक, अपने चैनल वाले लोगो पर। अब देखिए आपको यहाँ पर दो नंबर में ऑप्शन मिलता है यूट्यूब स्टूडियो, तो डायरेक्टली आपको यूट्यूब स्टूडियो पर करना है क्लिक। जैसे यूट्यूब स्टूडियो पर आप क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में यूट्यूब का बीटा स्टूडियो ओपन हो जाएगा। तो पहला सेटिंग आपको यहीं से करना है और सेकंड सेटिंग आपको वाईटी स्टूडियो ऐप में करना है। दोनों सेटिंग करके देखो। तो यहाँ पर देखो जैसे आपका यूट्यूब का बीटा स्टूडियो ओपन होता है तो यहाँ पर भाई आपको जाना है नीचे, देखिए यहाँ पर जाना है इस पर, ठीक है। इस सेटिंग का आइकन पर छोटा सा मिलेगा, यहाँ पर जूम जूम करेंगे पेज को तो बड़ा दिख जाएगा। यहाँ पर देखिए, अब इस सेटिंग आइकन पर आपको करना है क्लिक। चलिए मैं क्लिक कर देता हूँ।
इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो देखिए आपके सामने इस पर इंटरफेस खुल जाएगा। अब देखिए पहला जो टिप्स का यूज करना है, जो सेटिंग आपको अपने चैनल में करना है, यहाँ पर देखिए आपको जाना है चैनल वाली ऑप्शन पर। तो मैं चैनल पर करता हूँ क्लिक। अब चैनल पर जैसे क्लिक करता हूँ तो बस यहीं पर आपको वो काम करना है, थोड़ा सा बस अपने चैनल में आपको छेड़छाड़ कर देना है। अब ये जो सेटिंग आपको बता रहा हूँ, इस सेटिंग को करने से बहुत सारे लोग तो ये बोलेंगे कि ये गलत तरीका है, मेरा चैनल हो सकता है मोनेटाइज नहीं होगा, हो सकता है डिलीट कर दे यूट्यूब। लेकिन मैं आपको बताऊं, मेरे चैनल पर Creator Search 2.0 पर आज लगभग 6 लाख से प्लस सब्सक्राइबर हो चुका है, 6 लाख लगभग 6.5 लाख होने वाला है। आज तक मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं दिखा है और अभी भी मेरे चैनल पर अभी भी एड है ये। यहाँ पर देखिए आपको करना क्या है, बस देखिए आपका वीडियो यूट्यूब रिकमेंड नहीं करता है, यानी कि किसके पास पहुंचना चाहिए ये यूट्यूब डिसाइड ही नहीं कर पाता है, ठीक है। तो इसलिए आप चाहते हो कि आपका वीडियो रिकमेंड करवाइए यूट्यूब, तो आपको क्या करना है, अपने नीच का बड़े बड़े क्रिएटर का चैनल का नाम यहाँ पर डाल दो। ऐसे में होगा क्या, उन बड़े क्रिएटर का जो चैनल है उनके जो सब्सक्राइबर है उनके तक आपका वीडियो पहुंचेगा। मैंने यहाँ पर डाल के रखा हूँ, देखो यहाँ पर, यहाँ पर देखो मनोज दे हो गया, उसके बाद देखो यहाँ पर टेक्निकल योगी हो गया, तो यहाँ पर देखो जुन्नू की टेच हो गया। तो यहाँ पर देखिए आपको कम से कम 5 से 10 क्रिएटर का नाम डालना है जो कि आपके नीचे में बड़े बड़े क्रिएटर है, जिसका अच्छा खासा व्यूज आता है। तो ऐसे में होता क्या है कि आप उसका जो सब्सक्राइबर है और आपका जो सब्सक्राइबर है, आपका सब्सक्राइबर तो है ही नहीं, उनका जो सब्सक्राइबर है उनके सब्सक्राइबर तक आपका वीडियो पहुंचेगा इन हैशटैग की मदद से। कहीं ना कहीं लिंक हो जाता है, कहीं ना कहीं कीवर्ड ऐड होने के बाद उसके पास रिकमेंडेशन करने लगता है यूट्यूब, क्योंकि आपका वीडियो अभी स्टार्टिंग में रिकमेंड नहीं कर रहा, प्रमोट नहीं कर रहा है, लेकिन ये कीवर्ड डालने से आपका वीडियो उनके पास पहुंचना स्टार्ट हो जाता है। तो मैंने ये सेटिंग को आज से 2 साल 3 साल पहले किया हूँ, 2 साल पहले किया हूं और तब से मेरा अच्छा खासा रिजल्ट मिल रहा है, मेरे चैनल का ग्रोथ भी हो रहा है। तो पहला काम ये करना है जिससे बड़े-बड़े क्रिएटर के जो सब्सक्राइबर है उनके पास आपका वीडियो रिकमेंड करेगा, और वीडियो अगर सही बंदा के पास चल गया, सही लोगों के पास चल गया, तो वो ऑटोमेटिक आपका वीडियो को देखेगा, और वीडियो देखेगा तो व्यूज भी मिलेगा आपको, सब्सक्राइबर भी मिलेगा आपको। तो पहला काम आपको ये करना है अगर आपको अपने चैनल को अनफ्रीज करना है। अब सेकंड काम आपको क्या करना है, इसे कर लेना, बस अपने यहाँ कीवर्ड में डाल देना है, ठीक है। अब सेकंड काम आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए आपको अपने मोबाइल के Y T studio app open करना है। तो मैंने अपना Y T studio app open कर लिया हूँ। अब देखिए भाई जो सेकंड सेटिंग आपको बताने वाला हूँ, ये मैं अपने चैनल पर किया हूँ Creator Search 2.0 पर। अभी आपको लाइव दिखाऊंगा, अभी भी मेरे वो चैनल पर यानी कि सेटिंग किया हुआ है Creator Search 2.0 पर। यहाँ पर देखो मैं जाता हूँ कंटेंट पर। अब देखिए भाई आपको यहाँ पर मैं दिखाता हूँ, यहाँ पर पहले मैं पॉपुलर वीडियो आपको दिखाता हूँ। मेरे चैनल पर सबसे ज्यादा जो व्यूज आया है, जो वीडियो वायरल हुआ है, उसी वीडियो को आपको निकाल के दिखाता हूँ। यहाँ पर देखो ये वाली वीडियो मेरा वायरल हुआ है, तो इस वीडियो को मैं कर लेता हूँ ओपन। पहले आपको लाइव दिखाने के लिए क्या हो सकता है, हो सकता है आपको भरोसा ना हो, इसलिए आपको दिखाने के लिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, देखिए यहाँ पर मैं करता हूँ पेंसिल आइकन पर क्लिक करता हूँ। अब पेंसिल आइकन पर जैसे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर देखिए मैं जाता हूँ डिस्क्रिप्शन में, और यहाँ पर देखो भाई डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर देखो, अब गौर से देखो यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर देखो आपको क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ पर देखो बड़े बड़े क्रिएटर का नाम मैंने डाला हूँ कि नहीं डाला हूँ, हैशटैग डाला हूँ।
यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो Creator Search 2.0 hashtag Manoj Dev Mangesh Kumar, देख सकते हो टेक चैंपियन सपोर्ट स्प्रेडिंग ज्ञान टेक्निकल योगी। मैंने ऐड किया हूँ। क्यों ऐड किया हूँ? क्योंकि मैं चाहता था कि मेरे वीडियो इनके सब्सक्राइबर तक पहुंचे, मेरा वीडियो तब तो वायरल होगा, उनके सब्सक्राइबर तक जाए मेरा वीडियो। और ऐसे में सच में मेरा वीडियो गया उनके पास। और लाइव देखो मेरे इस वीडियो पर अभी व्यूज क्या है, लाइव यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ इस वीडियो पर मेरा व्यूज अभी कितना है। यहाँ पर देखो 28 लाख व्यूज मेरा इस वीडियो पर चल चुका है, 28 लाख व्यूज आया है और अभी भी व्यूज आ रहा है इस वीडियो पर। आपको क्या लगता है वीडियो मेरा रुक गया है? नहीं रुका है, इस वीडियो पर अभी भी व्यूज आया है। और वीडियो देखते हैं डाले हुए तीन सौ उनचालीस दिन हो चुका है, देख सकते हो एक साल लगभग होने वाला है और मेरे वीडियोस पर अभी भी व्यूज आता है। और अभी भी मेरे चैनल पर ये लगा ही है, वो हैशटैग लगा ही है, अभी भी मैं इसे हटाया नहीं हूँ, कोई प्रॉब्लम आज तक मुझे नहीं हुआ है। बाकी देखो भाई यहाँ पर मैं दूसरा भी वीडियो आपको दिखाऊं तो यहाँ पर मैं चलिए क्या करता हूँ, इस वीडियो को ओपन कर लेता हूँ। चलिए इस वीडियो को भी ओपन करके आपको दिखाता हूँ, जो आप तब तो आपको भरोसा होगा कि मैंने किया हूँ ऐड। और आपको एक चीज़ बताने वाला हूँ जिससे आपको करना जरूरी है। यहाँ पर देखो पहले पेंसिल आइकन पर क्लिक करता हूँ पहले। अब देखो डिस्क्रिप्शन में जाता हूँ तो देखो यहाँ पर भी मैंने ऐड किया हूँ, लाइव देखो है कि नहीं है, सच में मैंने ऐड किया हूँ तो आप भी इसे ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत आज तक नहीं हुआ। भले मैं डर रहा था स्टार्टिंग में, जब मैंने अपने चैनल पर ये एक्सपेरिमेंट किया, ये काम किया, तो मैं डर रहा था उस टाइम, हो सकता है मेरा मोनेटाइजेशन डिसेबल हो जाए, चैनल रिमूव हो जाए, स्ट्राइक मिल जाए, कुछ हो जाए, लेकिन आज तक कोई दिक्कत मुझे नहीं हुआ है। हैशटैग यूज करने से कुछ नहीं होता यार, सब कोई हैशटैग यूज करता है, ठीक है, तो ये आप कर सकते हो। लेकिन दोस्तों एक सलाह मैं आपको देना चाहूँगा, अगर आपके चैनल में सब्सक्राइबर भी पूरा नहीं हुआ, वॉच टाइम पूरा नहीं हुआ है, जब अपने चैनल को मोनेटाइजेशन के लिए भेजोगे तो उस टाइम थोड़ा टाइम के लिए अब इसे हटा देना, सारे वीडियो से हैशटैग हटा देना, और जो आप चैनल के कीवर्ड में दूसरे चैनल का जो नाम डालेंगे ना उसे भी हटा देना, जब सिर्फ मोनेटाइजेशन करने के लिए। और दोबारा जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाए तो दोबारा ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होता है। बाकी ये भी अगर आप नहीं हटाते हो फिर भी आपको मोनेटाइजेशन में दिक्कत नहीं होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन फिर भी दोस्तों आप रिस्क क्यों लें, रिस्क मत लेना, आप हटा देना। और मैं तो यही सलाह दूंगा कि आप जो पिछले तीन वीडियो में जो हैशटैग डालेंगे, तो अगर आपका वीडियो जो वीडियो नहीं चलता है, जिस पर व्यूज नहीं आता है, तो उनसे रिमूव कर दो। आज से पिछला तीन दिन पुराना वीडियो से रिमूव कर दो हैशटैग, और नया नया वीडियो में ऐड करते जाओ। जो वीडियो आपका वायरल होगा, जिस पर व्यूज आएगा, उस पर रहने दो, बाकी सारे वीडियो से हटाते जाओ। क्या दिक्कत है, थोड़ा मेहनत करना होगा, लेकिन इससे व्यूज भी तो आएगा, वीडियो वायरल भी तो होगा। और मोनेटाइजेशन के लिए आप हैशटैग भी उड़ा देना और कीवर्ड भी उड़ा देना, कोई दिक्कत नहीं होगा। लेकिन अब ये कर सकते हो, इससे आपको मतलब थोड़ा भी आपको डाउट नहीं रहेगा कि उसी की वजह से मेरा चैनल मोनेटाइज नहीं हुआ। तो मैंने अपने चैनल पर किया, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। बाकी ये आपका मर्जी है, अगर आपको लगता है सही तो आप कर सकते हो, मैंने किया हूँ इसलिए मैं आपको बताया। तो चलिए दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए सब्सक्राइब करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।